हालो दोस्तों एक बार फिर आगया है याँ तो दोस्तों बात करेंगे हम धमन मूवी और पठाथन मूवी के बारे में जी हैं धो कंट जो बहुत ही बहुत ही जबर्दस और रिकॉर्ड कह सकते हैं कि इस साल की ये प्agit कि बहुत hmenकेदार मुवी होने वाली हैं और कुछ लोग बोल भी रहे हैं कि ये मूवी जो है अडवांस बुकिंग फेक हो रही है फेक कहां से होगी भाई पहले बोल गए तो भाइक आप भी जब अडवांस बुकिंग ज्यादा हो रही है तो लोग बोल रहे हैं इसकी जो अडवांस बुकिंग फेक है फेक कैसे हो सक लेगती है जो मूवी फैक तो दोस्तों मैं सच बता रहा हूं ठीक है इसकी जो अडवांस भुकी है वह रियल है और ऐसे में अचरूख भाइद धमाकेदार कोई बोल रहे है कि इसकी जो अडवांस भुकी है उल्ली उसके फारूख भान की फैन ही कर रहे हैं पहले बोल रहे इनके फैन फिलम नहीं देखते हैं, अब बोल रहे कि इसके जो फैन है, पूरी टिकेट होई, बुक कर रहे हैं, तो इसमें क्या लोजिक क्या है, कुछ लोग दमन मूवी को पठान के साथ कंपेर कर रहे हैं, कि पठान मूवी आएगी दमन मूवी नहीं चलेगी, तो भाई य पठान अपनी जगा है, पठान होगी 25 जनवरी को रिलीज ठीक है, और इसके लिए बहुत टाइम पड़ाया है, यह जो मूवी है, वो तीन फर विरी को रिलीज होगी, तो इसमें कुछ बात नहीं है, तो दोस्तों इन बातों को छोड़के हम बात करते हैं, इसकी जो लाग टिकट अभी तक बिक चुके हैं, उपर गये हैं अभी तक, जिस टैम में यह वीडियो बना रहा हूं, पांच लाग पच्चिस हजा टिकट बिक चुके हैं, तो ऐसे में भाई, रॉला फुल होने वाला है, तो कह सकते हैं, इसकी जो अड़बांस बुक है, वो रियल ह चुके हो गया है, और कह सकते हैं, भाई, पहले दिन का जो मेरा प्रडिर्शन हो सकता है, 45-55, जी हां दोस्तों, 45-45-40 करोड बीच में कमा सकती है, और अगर ऐसा ही चलती रही है, इसकी अड़बांस बुकिंग, तो कह सकते हैं, जो अड़बांस बुकिंग, पहले दिन का तो आएगा 50 करोड, जी हां दोस्तों, अगर ऐसे ही जैसे चल रही है, दिन के 4-5 करोड डेली का इसका जो बढ़ रहा है, अभी तीन दिन बाखी है, और तीन दिन में ये कम से नव कम 10-12 करोड और कमा सकती है, तो ऐसे में कितनी हो जाईगी, 30 करोड इसकी अड़बांस मगर तोड़ना बहुत मुश्किल तो है, हो सकता है, तो बिलते हैं अगली वीडियो में, यही था, तो बाई बाई